हेलो एवरीवन, अगर आप अपने Mobile data पे इंटरनेट पे लॉक लगाना चाहते हैं तो वीडियो में बताऊंगा इंटरनेट पे आप लॉक कैसे लगाएं। जैसे कि मान लीजिए आप अपना फ़ोन किसी को देते हैं, वो आपका नेट यूज करने लगता है, भी आपका फ़ोन है, कोई घर में बच्चा है, वो इंटरनेट आपका यूज कर रहा है, तो आप चाहते हैं कि अपना इंटरनेट पे लॉक लगा दें। आप किसी को फ़ोन दे सकते हैं, लो भाई मेरा फ़ोन, मगर वो फ़ोन यूज करेगा तो उसको पता चलेगा कि नेट ही नहीं चल रहा है, नेट पर लॉक लग जाएगा और नेट आपका चलेगा ही नहीं। तो दोस्तों अगर आप इंटरनेट पर लॉक लगाना चाहते हैं तो वीडियो में बताऊँगा कि आप इंटरनेट पर लॉक कैसे लगाएं और उसको वापस से सही कैसे करें, तो दोनों तरीका मैं बता दूंगा। तो चलिए मेरे मोबाइल स्क्रीन पर।
अगर आप अपना मोबाइल का Internet data को लॉक करना चाहते हैं, बंद करना चाहते हैं, मान लीजिए आप अपना फ़ोन किसी को देते हैं और आप चाहते हैं कि वो आपका डेटा ना यूज करे, इंटरनेट ना खर्चा करे, तो आप डेटा को बंद भी कर सकते हैं। तो आपको क्या करना है, सबसे पहले अपना फ़ोन का सेटिंग में आ जाना है। यहाँ पे आप सर्च कर लीजिए सेटिंग, ठीक है, मैं यहाँ पे सेटिंग सर्च कर लेता हूँ। तो देखिए यहाँ पे सेटिंग मैंने लिखा तो सेटिंग यहाँ पे फ़ोन का सेटिंग आ गया है। फिर उसके बाद यहाँ पे देखिए बहुत सारा आपको ऑप्शन दिख जाएगा, तो यहाँ कनेक्शन पे चले जाइएगा। तो यहाँ पे देखिए मोबाइल नेटवर्क्स, यहाँ पे लिख रहा है एक ऑप्शन मोबाइल नेटवर्क्स, नहीं तो आप डायरेक्ट यहाँ से सर्च भी कर सकते हैं मोबाइल नेटवर्क्स, ठीक है। मोबाइल नेटवर्क जैसे ही सर्च कीजिएगा तो आपका आ जाएगा, ठीक है। कनेक्शन में मोबाइल नेटवर्क्स ओपन हो गया है। फिर देखिए मोबाइल नेटवर्क है, मोबाइल नेटवर्क्स ओपन कर लेना है। फिर उसके बाद जो भी सिम का आपको इंटरनेट बंद करना है, मान लीजिए कि मेरा सिम टू में इंटरनेट है, मुझे इसको ऑफ़ करना है, तो सिम टू पे मैंने क्लिक कर दिया, तो ये देखिए मेरा इस पर ऑफ़ करना है, ठीक है, बंद करना है। तो आपको क्या करना है, एक्सेस पॉइंट नेम ये ऑप्शन दिख रहा है, सेकंड लास्ट ऑप्शन है नेटवर्क ऑपरेटर के ऊपर एक्सेस पॉइंट नेम, इस पर क्लिक करना है। फिर उसके बाद देखिए फिर यहाँ पे सिम वन खुला हुआ है मेरा, तो मुझे सिम टू का नेटवर्क को इंटरनेट को बंद करना है, तो सिम टू पे मैं मैंने क्लिक कर दिया। फिर देखिए वोडाफोन का सिम है, ठीक है, तो यहाँ से इसको मुझे बंद करना है। तो आपको सबसे पहले देखिए इंटरनेट अपना बंद कर देना है, ठीक है, फिर उसके बाद ये सेटिंग करना है, ठीक है। तो सिम टू पे मैं आ गया हूँ, ठीक है। तो हो सकता है कि आपको यहाँ पे दो ठो दिखे या एक दिखे, तो उससे कोई दिक्कत नहीं है। तो आपका जिस पे सेलेक्ट है उस पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पे देखिए थ्री डॉट ऊपर में भी दिख सकता है, हो सकता है आपके फ़ोन में नीचे में दिखे, तो यहाँ पे थ्री डॉट पे क्लिक कर देना है। फिर डिलीट ए पी एन लिखा रहा है, बस डिलीट ए पी एन पे क्लिक करना है। फिर उसके बाद अगर सेकंड ऑप्शन भी आ रहा है तो उस पर भी क्लिक करना है, थ्री डॉट पे क्लिक करना है, डिलीट ए पी एन पे क्लिक करना है। तो अब देखिए मेरा ए पी एन डिलीट हो गया है, मतलब कि अब मेरे फ़ोन में इंटरनेट नहीं चलेगा। तो दोस्तों अगर मैं अपना फ़ोन किसी को दूंगा भी तो वो इंटरनेट एक्सेस नहीं कर पाएगा, इंटरनेट नहीं चला पाएगा, ठीक है। अब आपको ये सेटिंग को नॉर्मल करना है, पहले जैसा करना है कि आप इंटरनेट यूज कर पाएँ। तो आपको फिर से वापस से क्या करना है, कनेक्शन में जाना है। कनेक्शन में देखिए मैं फिर से बता देता हूँ आपको क्या करना है। कनेक्शन में जाना है, कनेक्शन में जाने के बाद मोबाइल नेटवर्क में जाना है, फिर उसके बाद access point, access point name पे जाना है। फिर उसके बाद देखिए सिम टू पे, देखिए दोस्तों मैं सिम टू पे आ गया हूँ। फिर उसके बाद आपको यहाँ पे थ्री डॉट का ऑप्शन दिख रहा है, थ्री डॉट पे फिर से जाना है और फिर यहाँ पे एक ऑप्शन दिख रहा है Second option reset to default, बस रीसेट टू डिफ़ॉल्ट पे क्लिक करना है, फिर रीसेट कर देना है। देख सकते हैं पहले जैसा मेरा नॉर्मल हो गया है, ठीक है। ये अपना सेटिंग अपने आप डिफ़ॉल्ट हो जाएगा, जैसे पहला था वैसे ही अभी हो जाएगा, ठीक है। मैंने टाइप भी नहीं किया, ये दोनों आ गया, बस रीसेट टू डिफ़ॉल्ट करना है और ये अपने आप रीसेट हो जाएगा। रीसेट टू डिफ़ॉल्ट पे क्लिक करके ये अपने आप आ जाएगा।
आप ऐसे अपने इंटरनेट पे लॉक लगा सकते हैं और अननोन पर्सन से उसको सेव कर सकते हैं, इंटरनेट बचा सकते हैं। वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा। अभी तक आपने मेरे चैनल TECHNO GREEDY को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिएगा। Thanks for watching.